हेलो फ्रेंड, मैं SHEFALI JAIN 360 के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप एक टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ जिसका नाम है ASYMTOTES, या हिंदी में बोले अंतरस्पर्शिया। पहले इसका मीनिंग समझते हैं, होता क्या है। ASYMTOTES लाइन ही होती है कि कोई भी कर्व यदि सपोज करो ये कर्व डिफाइन है, ठीक है, कर्व का इक्वेशन क्वेश्चन में डिफाइन होगा, उससे टच होती हुई कितनी लाइन ड्रॉ कर सकते हो, समझ में आ रहा हूँ। ये कर्व है, कर्व से कितनी टच होती हुई लाइन ड्रॉ हो सकती है, उसको क्या बोलते हैं, वो ASYMTOTES, ठीक है। तो ASYMTOTES क्या है, अंतरस्पर्शी है, जिसको अपन को क्या है, स्पर्श करती हुई कितनी लाइनें आप ड्रॉ कर सकते हो, है ना। तो देखें तो ASYMTOTES एक लाइन का इक्वेशन है, लाइन की इक्वेशन को किससे डिनोट करते हैं, y equal to M x plus c से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, y equal to m x plus c, है ना। हिंदी में बोले तो किसी वक्र से कितनी रेखाएं आप गुजार सकते हो टच करते हुए, स्पर्श करते हुए, तो वो क्या कहती है, अंतरस्पर्शीय। तो यहाँ पर दो टाइप के क्वेश्चन पढ़ेंगे अपन, एक पैरेलल वाले, एक नॉन पैरेलल। पैरेलल मतलब कि एक्स वाई एक्सिस है, है ना, ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये कौन सी एक्सिस है आपकी वाई। पहले में अपनी जो लाइन अपन ड्रॉ कर रहे हैं वो कहीं से भी जा रही, कोई पैरेलल नहीं है कि एक्स के पैरेलल है या वाई के पैरेलल है, यानी कहीं से भी ये फॉर्म में कहीं से भी जा रही, समझ में आ रहा है आपको। तो यहाँ पर अपन को पहले टाइप में नॉन पैरेलल वाला क्वेश्चन करना है, जिसमें जो लाइन है कहीं से भी ड्रॉ हो रही, वो पैरेलल नहीं है, यानी समांतर नहीं है। दूसरे टाइप में क्वेश्चन में अपन कैसे पढ़ेंगे, कोई पैरेलल जा रही है, वो एक्स के पैरेलल है, ये अपना वाई है, ये अपना एक्स है, या एक्स के पैरेलल जाती हुई लाइन अपने ड्रॉ हो रही, वो फाइंड करने आ सकते हैं, ठीक है। तो अपन पहले अपन इसके वर्किंग रूल समझते हैं कि अंतरस्पर्शीय को क्वेश्चन में आप कैसे सॉल्व करोगे। Working rule, given the equation of curve, curve का इक्वेशन आपको एफ ऑफ एक्स वाई के फॉर्म में गिवन होगा, क्वेश्चन में एफ ऑफ एक्स वाई के फॉर्म में गिवन होगा। तो पहला काम है आपको पुट करना है y equal to m x plus c. क्या पुट कर देना है गिवन इक्वेशन में, y की वैल्यू भी क्या डालनी है आपको, एम एक्स प्लस सी, इसमें पुट कर दोगे तो पूरा फंक्शन एक्स वेरिएबल में कन्वर्ट हो जाएगा। एक्स वाई है तो वाई को भी किस में कन्वर्ट करना है आपको, एक्स में, एम एक्स प्लस सी डाल देना है इस वाले इक्वेशन में। सेकंड काम है y equal to m x given equation में पुट करोगे तो आपको सेपरेट करना है एक्स क्यूब की पावर वाले इक्वेशन अलग, एक्स स्क्वायर वाले अलग और एक्स वाले अलग, यानी कि separate the coefficient of x cube x square x. आपको सेपरेट करना है एक्स क्यूब वाले अलग, जिनकी पावर स्क्वायर है उसको अलग, और एक्स वाले अलग, ठीक है। ये आपका सेकंड स्टेप। थर्ड स्टेप से थर्ड की बात करते हैं, to equal to the coefficient of x cube और एक्स स्क्वायर एक्स, यानी आपने जो सेपरेट करे हैं एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर और एक्स, उनको इक्वल टू जीरो रख देना है, ठीक है। एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट गुणांक होगा उसको इक्वल टू जीरो रखना है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो गुणांक होगा उसको इक्वल टू जीरो रखना है और एक्स के, ठीक है।
अब स्टेप थर्ड की बात करते हैं for the value of m अब लाइन का इक्वेशन जो है y equal to m x plus c होता है, यानी आपको m की और c की वैल्यू निकालनी है, उसके लिए अपन प्रोसेस पढ़ रहे हैं। तो पहले वैल्यू किसकी निकाल रहे हैं? M। तो एक्स स्क्वायर क्यू का जो कोफिशिएंट तुम इक्वल टू ज़ीरो रखोगे, उसकी हेल्प से आपको m की वैल्यू मिल जाएगी। Step four for the value किसकी निकाल रहे हैं? C की। तो यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट रखोगे, उसकी हेल्प से किसकी वैल्यू मिल जाएगी आपको? X की वैल्यू सी की वैल्यू ठीक है? किससे? एक्स क्यू के कोफिशिएंट से आपको एम की वैल्यू मिलेगी। एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को इक्वल टू रखने ज़ीरो इक्वल टू रखने पर आपको सी की वैल्यू मिल जाएगी। यदि ये एक्स से सी की वैल्यू नहीं निकल रही तो कोफिशिएंट कौन सा कैरी करेंगे? एक्स वाला। यदि इसी से सी की मिल गई तो यहाँ पर खत्म हो जाएगा। Fifth step put the value of m and c किसमें डालोगे? Y equal to m x plus c में पुट कर दोगे। एम की सी की तो अपन को क्या मिल जाएगा? ASYMTOTES का इक्वेशन मिल जाएगा। ठीक है? अपन क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर टाइप डिफाइन करें टाइप ऑफ़ इक्वेशन में। टाइप फ़र्स्ट में फॉर नॉन पैरेलल डिफाइन करा मैंने कि कोई कर्व है एक्स वाई में, जो कहीं से भी लाइन ड्रॉ कर रहे हो, स्पर्श करते हुए वक्र लिया है तो अपन को नॉन पैरेलल वाले पढ़ने, एक पैरेलल वाले, क्योंकि एक्सिस के पैरेलल फॉर्म में डिफाइन हो रही है, वो अपन को क्वेश्चन फाइंड करने। तो पहले मैं टाइप फ़र्स्ट टाइप के क्वेश्चन करा रही हूँ, जो कौन सा है? पैरेलल फॉर्म में, ठीक है? नॉन पैरेलल टाइप फ़र्स्ट है। Find the asymptote of the curve curve का आपको क्या निकालना ASYMTOTES हिंदी में दिए गए वक्र की अंतरस्पर्शीय क्या करना है? आपको ज्ञात करना है। इक्वेशन है आपका x cube plus two x square y minus x y square ये अपना पूरा equation equal to zero working rule के हिसाब से लेंगे तो पहले सॉल्यूशन में लिखा गिवन दैट गिवन इक्वेशन आपको ये। पहली स्टेप थी y इक्वल टू क्या डालना आपको? एम एक्स प्लस सी जहाँ जहाँ y है वहाँ का डाल देंगे एम एक्स प्लस सी तो मैंने यहाँ y y में एम एक्स डाल रही। तो यहाँ पर क्या बनेगा आपका? X cube two x square y की जगह कितना आ जाएगा आपका? M x plus c minus यहाँ पर कितना बन जाएगा आपका? ये तो अपना पूरा हो गया। माइनस यह कितना आ जाएगा? एम एक्स प्लस सी का होल स्क्वायर क्योंकि वाई स्क्वायर है तो एम एक्स प्लस सी का होल स्क्वायर इसमें देखते हैं, यहाँ बनेगा आपका minus two m x plus c की पावर क्यू बन जाएगी। ये बन जाएगा एक्स एम एक्स प्लस क्या बनेगा आपका सी माइनस कितना बनेगा आपका? M x plus c square और माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। जहाँ जहाँ वाई था वहाँ क्या डाल दिया मैंने एम एक्स प्लस सी। तो इस स्टेप को मैं लिखती हूँ और सॉल्व करती हूँ। तो नेक्स्ट स्लाइड में मैंने लिख लिया है ये वाली स्टेप, ये वाली। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले क्या है आपका एक्स क्यूब वैसी की वैसी है, यहाँ देखते हैं एक्स क्यूब, इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, सॉल्व करना है तो आ जाएगा टू, एम को अपन पहले लिख लेते हैं, एक्स का स्क्वायर का इसमें करोगे तो एक्स क्यूब हो जाएगा। ठीक है आपको, यहाँ पर मैंने पहले टू लिखा, कांस्टेंट को पहले लिख दिया, अब एक्स को सॉल्व कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर में एक्स का मल्टीप्लिकेशन करोगे तो कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर। यहाँ देखते हैं, यहाँ आ जाएगा टू सी इन टू में कितना बचेगा आपका एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स है नहीं यहाँ पर।
नेक्स्ट देखते हैं, माइनस का एक्स है। अब यहाँ पर ए स्क्वायर बी स्क्वायर का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर, तो एम एक्स का whole square, A square B square two A B, ये होता है आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर का formula, A square B square two A B. अब यहाँ पर ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगेगा, तो हाँ लिख रही हूँ मैं, फॉर्मूला क्या होता है, माइनस का टू, यहाँ पर कितना बनेगा A cube B cube three A square into B A B square plus यहाँ कितना बनेगा एम एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा आपका सी एक्स माइनस यहाँ भी बन जाएगा आपका एम एक्स का whole square C square two A B और minus one equal to zero. यहाँ पर फॉर्मूला लिख लेती हूँ, फॉर्मूला कौन कौन से अप्लाई करा अपन ने, फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करा है, फॉर्मूला करा है अपन ने ये वाला। पहले फॉर्मूला डाला मैंने ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाया है, क्या होता है A square B square two A, किसमें स्क्वायर वाले, इसमें ये वाला लगाया है, और एक फॉर्मूला ये अप्लाई करा ए प्लस बी का क्यू कितना होता है A cube B cube three A square B और थ्री ए बी स्क्वायर। कैसे याद करती हूँ मैं, पावर क्यू है तो दोनों पे क्यू क्यू लगेगा इस तरह से, इन दोनों की होल पावर थ्री होनी चाहिए। तो पहले स्क्वायर इस पे लगाया एक सिंगल, तो पावर थ्री हो रही। यहाँ देखें ए पे सिंगल लगाई बी पे स्क्वायर, पहले ए पे स्क्वायर करना फिर बी पे कर देना, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, एक्स क्यू प्लस ये कितना बन रहा है आपका टू एम स्क्वायर क्यू है, यहाँ बन रहा है आपका टू सी एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको अंदर सॉल्व करते हैं, माइनस का एक्स, ये कितना बच रहा है आपका एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है। होल स्क्वायर है, एम पे अलग कर दिया, एक्स पे अलग कर दिया। यहाँ देखें तो प्लस का सी स्क्वायर, यहाँ बचेगा टू एम सी एक्स, आ रहा समझ में। तो पहले टू लिखा फिर सी को कांस्टेंट एक्स हमेशा लास्ट में लिखना आपको। नेक्स्ट देखते हैं, ये अपना कंप्लीट हो गया यहाँ तक। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ कितना चल रहा है, माइनस का कितना चल रहा है टू, यहाँ कितना हो जाएगा एम क्यू एक्स क्यू, यहाँ कितना बचेगा आपका सी क्यू, ये बन जाएगा आपका three M square X square, into में सी चल ही रहा है, ठीक है। यहाँ देखते हैं, यहाँ बच रहा है आपका three M C square X plus, plus कितना चल रहा है M X C square plus का सी एक्स ठीक है, यहाँ तक हो गया कंप्लीट। तो फर्स्ट रो को मैंने फर्स्ट में लिखा, सेकंड का सॉल्यूशन सेकंड में, अब थर्ड को सॉल्व कर रही हूँ। माइनस, ये तो माइनस का डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन कर देती हूँ, तो माइनस का बन जाएगा आपका M square X square, minus का बन जाएगा सी स्क्वायर, माइनस का टू एम सी एक्स, माइनस का वन इक्वल टू जीरो। ठीक है, पहले किसको सॉल्व करा मैंने, इसको सॉल्व करा, सेकंड रो को सेकंड में लिखा, थर्ड का थर्ड में लिख दिया। अब इसको अपन सॉल्व करते हैं। इस एक्स को इसमें मल्टीप्लिकेशन करना है तो यहाँ मल्टीप्लाई कर दे, पहले स्टेप लिख देते हैं एक्स क्यूब, <clears throat> कितना बच रहा है आपका एक्स क्यूब, टू एम, कितना चल रहा है आपका two M x cube, two M x cube और two C x square, two M x cube, two C x square. अब यहाँ देखते हैं एक्स का इसमें करना है मल्टीप्लाई और माइनस एक्स है तो पहले बजे पड़ेगी माइनस एम स्क्वायर, इसकी पावर कितनी हो जाएगी क्यू। ठीक है, तो यहाँ लिख लेते हैं minus minus M square x cube minus, यहाँ कितना बचेगा, ये बन जाएगा आपका सी स्क्वायर माइनस का एक्स। ठीक है, ये समझ में आ रहा है, एम स्क्वायर एक्स क्यूब बन गया और यहाँ पर ये हो गया, तो यहाँ बच रहा है आपका minus C square x. Next step देखते हैं, नेक्स्ट में कितना चल रहा है आपका टू एम सी एक्स है तो एक्स का मल्टीप्लिकेशन एक्स स्क्वायर बन जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका माइनस का two M C x square. First line complete. Second line देखते हैं, सेकेंड लाइन क्या है अपने पास, सेकेंड लाइन अपनी ये, इसमें कितने का मल्टीप्लिकेशन करना है आपको माइनस टू का, तो पहले डिजिट कितनी बनेगी माइनस टू, कितना बचेगा two M cube x cube और माइनस का टू सी स्क्वायर, ये लिख रही हूँ minus two M cube x cube minus two C cube और प्लस सिक्स, कितना बच रहा है फिर, फिर आ जाएगा माइनस का six M square x square C. ठीक है, और यहाँ बचेगा आपका, यहाँ आएगा माइनस, ये हो गया माइनस। अब नेक्स्ट स्टेप देखते हैं क्या बची हमने, कहाँ तक सॉल्व कर लिया अपन ने, यहाँ तक। ठीक है, अब इसका मल्टीप्लिकेशन इसमें माइनस का six M C square x, तो ये लिख रही हूँ मैं minus six M C square x. और क्या डिजिट बची यहाँ पर बच रहा है, ये तो यही है M x square C x, ये लिख लेती हूँ, plus M x square plus का सी एक्स। सेकेंड रो भी कंप्लीट और रो फॉर्म में लिख रही हूँ, फर्स्ट रो कंप्लीट करा, सेकंड। अब ये देखते हैं यहाँ तो कुछ मल्टीप्लिकेशन माइनस का M square C x square बजेगा माइनस का सी स्क्वायर, ये लिख देते हैं। कितना बच रहा है माइनस का M square C square minus का सी स्क्वायर माइनस का टू एम सी एक्स कहाँ तक लिख लिया इसको? ये तक हो गया, माइनस माइनस ही चल रहा था और ये हो जाएगा माइनस का वन, माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। अब अपन को क्या करना था, एक्स क्यू और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट अलग अलग करना है, तो एक्स स्क्वायर वाले एक साथ लिख देते हैं, एक्स क्यू एक ये है, एक्स क्यू इसके साथ है, ठीक है, और एक्स क्यू ये है अपने पास, minus m square x cube, ऊपर तो है नहीं, कितने टर्म में थे, वन टू थ्री टर्म, तो वो मैंने लिख लिए। नीचे वाली रो में देखते हैं, एक्स क्यू ये माइनस का टू एम क्यू बनेगा आपका, एक्स क्यू बचेगा, और देखते हैं एक्स क्यू नीचे भी नहीं है, एक्स क्यू कंप्लीट। अब मैं नीचे वाली सेकंड रो में एक्स जिसकी पावर एक्स स्क्वायर है उसको लिखती हूँ, तो एक्स स्क्वायर देखते हैं ऊपर कहाँ पे है, ये वाला है, plus two c x square. अब यहाँ पर देखते हैं एक्स ये नहीं है, यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर है, ये कितना हो जाएगा माइनस का two m c x square. Check कर लेते हैं ऊपर रो में टू एक्स स्क्वायर वाले एलिमेंट, तो पहला ये हो गया अपना एक्स स्क्वायर ये है और ये ये लिख दिया मैंने। अब सेकंड रो में देखते हैं, ये क्यू है, ये कांस्टेंट है, स्क्वायर ये है, तो ये बन जाएगा माइनस का six m square x square x plus m x square. ठीक है, नीचे वाली रो में देखते हैं, ये अपने पास माइनस का एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर, सामने आ रहा है कैसे चेक करी, पहली वाली रो की मैंने लिखी तो एक्स स्क्वायर एक ये था, ये लिखा मैंने, एक ये है, ये लिखा, सेकंड रो में चेक करा तो सेकंड में एक ये था, ये पूरा लिख लिया, और एक ये था। ठीक है, नीचे वाली रो में देखते तो एक ही था। रो फॉर्म में लिखना तो आपको कंफ्यूजन भी नहीं रहेगा। अब x जिसकी कोफिशिएंट x है उसको देखना है, तो x देखते हैं कितने के साथ है, x एक सिंगल x ये है, ठीक है, ऊपर तो है नहीं, ये q है, q है, q है स्क्वायर है, q और x माइनस का c स्क्वायर x। अब नीचे वाली रो में देखते हैं, ये कांस्टेंट ही है, वो अपन लास्ट में लिखेंगे। ये कितना है आपका, ये भी स्क्वायर है, ये x minus six m c square x square है, ये प्लस का सी एक्स। नीचे वाली रो में एक्स देखते हैं, इसी में है, तो माइनस का टू एम सी एक्स और ये बन जाएगा आपका, ये कंप्लीट हो गया। अब कांस्टेंट जिसके साथ कोई भी एलिमेंट नहीं था, तो यहाँ पर देखिए कोई भी एलिमेंट एक्स वाला नहीं होना चाहिए, ये माइनस का कितना बचेगा टू सी क्यू कंप्लीट, ये हो जाएगा माइनस का सी स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो, ये कंप्लीट हो गया। अब कॉमन निकाल लेते हैं, तो ऊपर रो से क्या कॉमन आएगा, एक्स क्यू कॉमन निकाल रहे हैं, तो यहाँ देखते हैं, तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका एक्स क्यू कॉमन निकाल रही हूँ, ठीक है, तो यहाँ क्या आ जाएगा वन बचेगा, ये बचेगा टू एम माइनस का एम स्क्वायर, ये माइनस टू एम क्यू, ये एक्स क्यू निकल गया। नीचे वाली रो से क्या कॉमन निकालते हैं अपन, प्लस का एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल दिया मैं, तो यहाँ क्या बचेगा आपका टू सी, यहाँ बचेगा टू सी माइनस का टू, ये क्या बचेगा आपका एम सी माइनस का six m square c m, ये बचेगा माइनस का m square, x square common निकाला। यहाँ देखते हैं एक्स वाले कोफिशिएंट थे माइनस प्लस का एक्स कॉमन निकाल रहे हैं, तो यहाँ क्या बच रहा है माइनस का सी स्क्वायर माइनस का सिक्स एम सी स्क्वायर, ये हो जाएगा प्लस का सी माइनस का टू एम सी, बाकी तो कांस्टेंट है, इसको वैसे की वैसे लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ देखें, यहाँ से टू और कॉमन निकाल रहा है तो इसको और लिख देते हैं, तो यहाँ पर इसको पहले लिख रही two m minus m square minus का टू एम क्यू, ठीक है, एक्स स्क्वायर को बाद में लिख लेते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पर टू और कॉमन ले रहा है सही डिजिट से, ठीक है, तो यहाँ पर कितना बच रहा है आपका, नहीं होल कॉमन टू तो निकल नहीं रहा है, नहीं निकल रहा है, ठीक है, तो अपने यहीं तक करते हैं इसको। तो ये वाली स्टेप मिल गई अपन को एक्स क्यू एक्स स्क्वायर, ये थर्ड स्टेप थी अपनी, सेकंड स्टेप थी, ये थर्ड केस अपन को मिल गया एक्स क्यू एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट निकाला मैंने, और ये अपना एक्स का और इक्वल टू जीरो, यहाँ तक किसी डाउट तो नहीं है, ठीक है। ये अपन ने निकाल लिया। अब स्टेप क्या थी अपनी, कोफिशिएंट को जीरो रखना है, तो यहाँ लिख रही हूँ पुट, पुट क्या कर रही हूँ, x put coefficient of x cube x square equal to zero, equal to zero. क्या रखना है आपको, एक्स क्यू और एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को क्या रखना है, जीरो। तो एक्स क्यू का कोफिशिएंट कितना है, one plus two m minus m square minus का two m cube equal to zero हो गया। हिंदी में लिखें तो एक्स क्यू और एक्स स्क्वायर के गुणांक को क्या रखना है, जीरो के इक्वल, ठीक है, जीरो के बराबर रखने पर। अब एक्स का कोफिशिएंट कितना है आपका, two c minus two m c minus six m square c, और ये कितना है प्लस का एम माइनस का m square equal to zero, ठीक है। दो इक्वेशन मिल गई है, तो यहाँ पर लिख रहा है पहली इक्वेशन से मैंने अपन को वर्किंग रूल में एक्स क्यू का जो कोफिशिएंट निकालोगे इक्वल टू जीरो रखो, उससे किसकी वैल्यू मिलेगी, एम की, और जो, अ, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट इक्वल टू जीरो रखोगे उससे किसकी वैल्यू मिल जाएगी आपको, सी की वैल्यू। तो स्टेप आपकी थर्ड थी। फॉर द वैल्यू किसकी निकाल रहा है, एम की, तो कौन सी इक्वेशन सॉल्व कर रही हूँ मैं, फर्स्ट वाली, ये वाली, इसको सॉल्व कर रही हूँ, पहले एम की वैल्यू फिर सी, इसको सॉल्व करके सी की निकालूंगी। तो यहाँ लिख रही हूँ मैं वैल्यू ऑफ किसकी निकाल रही हूँ, एम की, तो इक्वेशन ये सॉल्व करना है। यहाँ देखें पहले तो इसको अपन असेंडिंग ऑर्डर में जमा लेते हैं, तो हायर डिग्री कितनी है, माइनस का टू एम क्यू माइनस का एम स्क्वायर प्लस का टू एम प्लस का वन इक्वल टू जीरो। पहले क्यू जमाना, स्क्वायर जाए टू एम प्लस वन, और हमेशा हायर डिग्री पॉजिटिव होती तो माइनस का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तो ये प्लस का वन जाएगा, ये भी प्लस का वन जाएगा, ये माइनस का वन जाएगा, ये माइनस का इक्वल टू जीरो। कॉमन निकालना तो यहाँ से क्या कॉमन निकाल रहा है आपका, एम स्क्वायर, तो बन जाएगा टू एम प्लस का वन, सेम है, यहाँ से माइनस वन कॉमन निकालेंगे तो two m plus one equal to zero.
तो यहाँ पर टू एम प्लस वन हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा एम स्क्वायर माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ देखें तो ये होल कॉमन आ गया तो टू एम प्लस वन यहाँ एम स्क्वायर वन, अब दोनों को इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे तो two m plus one equal to zero, यहाँ पर m square minus one equal to कितना आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पर m two m equal to कितना बनेगा माइनस का वन, तो एम की वैल्यू कितनी बनेगी माइनस का वन बाई टू, एक वैल्यू ये आ गई। अब इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ एम स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा प्लस का वन, ये साइड आएगा प्लस का वन, रूट ट्रांसफर करेंगे तो प्लस माइनस का साइन लगाते हैं अपन, जब भी रूट किसी डिजिट पर ट्रांसफर करते हैं स्क्वायर से तो प्लस माइनस का साइन आता है। वन का स्क्वायर कितना रूट कितना होता है वन ही होता है, तो एम की वैल्यू क्या आ जाएगी एक प्लस वन आ जाएगी, नेगेटिव आ जाएगी। तो यहाँ पर लिखेंगे एम इक्वल टू क्या निकला माइनस का वन बाई टू प्लस का वन माइनस का वन, इसको अरेंज कर देते हैं, पहले माइनस वन लिख देते हैं, माइनस का वन बाई टू प्लस का वन, ये आपका क्या है एम। ठीक है, अब क्या निकालेंगे अपन, फॉर द वैल्यू ऑफ किसकी निकाल रहे हैं सी की, तो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट इक्वल टू जीरो रखी तो वो इक्वेशन मैंने कैरी करी कहाँ से, ये वाली, ये वाली, ये निकाली, ये वाली इक्वेशन, इससे किसकी वैल्यू निकालनी है आपको सी की। ठीक है, अब यहाँ पर देखना है जिसके साथ सी एलिमेंट है उसको अपन इसी साइड रखेंगे, इस साइड, और बाकी जिसके साथ सी नहीं उसको ट्रांसफर करेंगे। तो यहाँ देखिए इसके साथ तीन स्टेप के साथ सी है तो उनको वैसे ही लिख रही हूँ, टू सी माइनस का टू एम सी माइनस का एम स्क्वायर सी, ये सब ट्रांसफर करेंगे तो एम स्क्वायर प्लस का बन जाएगा माइनस का एम हो जाएगा, ये प्लस माइनस का था इस साइड प्लस का, ये हो गया माइनस का एम। यहाँ से क्या कॉमन निकालोगे सी, सी मैंने कॉमन निकाला तो यहाँ पर क्या बचेगा आपका two minus two m c minus कितना बच रहा है आपका six m square, m square minus का एम। वैल्यू किसकी चाहिए सी की, तो सी को यहीं रखेंगे, इसको डिवाइड में दे देंगे। नीचे से देखें तो टू कॉमन आ रहा है तो टी को और कॉमन कर लेते हैं, टू मैंने कॉमन निकाला तो यहाँ पर आ जाएगा वन माइनस का एम, यहाँ आ जाएगा आपका थ्री एम स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू आ गई सी की वैल्यू, किसके फॉर्म में आ रही एम की वैल्यू। तो एम की जो अपन ने वैल्यू निकाली है वो इसमें पुट कर देंगे, है ना, और सी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर लिख रही हूँ सी इक्वल टू कितना बना एम स्क्वायर माइनस का वन, इसको अरेंज करा मैंने किस फॉर्म में, पहले वन को लिख दिया है, ये माइनस टू एम, ये माइनस का माइनस का एम माइनस का टू एम, ये था अपना पॉइंट। अब यहाँ पर एम इक्वल टू वन निकला था, माइनस वन माइनस का वन बाई टू इसी फॉर्म में निकला था, तो यहाँ पर वैल्यू लिख देते हैं, पहले एम इक्वल टू कितना डाल रहा है one, c equal to c अपना ये था एम वन स्क्वायर माइनस का वन टू, ये आ जाएगा one minus one two, one का होल स्क्वायर। सॉल्व करते सी वन माइनस वन, यहाँ पर कितना आ जाएगा two, one minus one minus का टू, तो यहाँ देखें तो सी इक्वल टू ये जीरो हो जाएगा, अपॉन में ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, माइनस का टू, ऊपर जीरो यानी सी कितना मिलेगा जीरो, यानी एम इक्वल टू वन डालने पर सी कितना मिल रहा है अपन को जीरो। अब एम इक्वल टू कितना डाल रहे हैं माइनस का वन डाल देते हैं, c equal to minus one का कितना हो जाएगा होल स्क्वायर माइनस का वन, जहाँ जहाँ एम है वहाँ पर माइनस वन डालना है और सी की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पर एम माइनस वन का होल स्क्वायर ये टू, ये कितना आ जाएगा वन माइनस का वन, यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा माइनस थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। यहाँ पर एक प्रॉपर्टी मैंने पढ़ाई थी, यदि माइनस का डिजिट है और उसमें होल पावर यदि कैसी है, इवन नंबर पावर है, सम संख्या है, तो उसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आती है। तो यहाँ देखिए पावर कैसी है, इवन, यानी प्लस आएगी और वन का स्क्वायर वन ही होता है तो प्लस का one, minus minus plus one हो जाएगा अपॉन टू, ये वन माइनस माइनस प्लस ये हो जाएगा थ्री। यहाँ पर भी इवन नंबर है पावर तो यहाँ पर वन, सॉल्व करते हैं तो सी इक्वल टू ये हो जाएगा टू अपॉन टू, ये हो जाएगा टू माइनस थ्री, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो सी इक्वल टू यहाँ आएगा टू माइनस का वन, टू ऊपर तो वन ही बचेगा, यहाँ पर टू माइनस वन आ जाएगा तो सी इक्वल टू क्या बचेगा माइनस का टू, यानी कि c equal to one minus one डालने पर सी इक्वल टू कितना मिला माइनस का टू। अब माइनस वन बाई टू डालते हैं तो यहाँ पर सी इक्वल टू जहाँ जहाँ एम है, एम है, एम की जगह डालना माइनस का वन, इसी इक्वेशन में डाल रही हूँ मैं, तो यहाँ जाएगा माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, यहाँ पर कितना आ जाएगा two, one minus minus one by two minus three कितना आ जाएगा माइनस वन टू का होल स्क्वायर। ठीक है, जहाँ जहाँ एम था माइनस वन यहाँ डाला, माइनस वन का whole square minus one minus one by two my minus one by two और ये थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। सॉल्व करते हैं सी इक्वल होल स्क्वायर चल रहा है तो यहाँ पर देखें पावर कैसी है, इवन नंबर पॉजिटिव वैल्यू आएगी, वन का स्क्वायर वन होता है और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, यहाँ देखें प्लस का वन बाई टू आ जाएगा अपॉन ये हो जाएगा टू, ये one plus one by two बन जाएगा, यहाँ थ्री, यहाँ फिर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कितना बनेगा आपका वन, इवन पावर है पॉजिटिव वैल्यू आएगी, वन का स्क्वायर वन आएगा, यहाँ पर कितना आएगा वन बाई फोर, एलसीएम लेना पड़ेगा यहाँ पर, तो एलसीएम ऊपर कितना आ जाएगा आपका फोर, वन प्लस कितना बनेगा टू, समझ आ रहा है, एलसीएम यहाँ पर फोर आएगा, एलसीएम लेना पड़ेगा, एलसीएम आ जाएगा फोर, तो यहाँ पर कितना बचेगा आपका, यहाँ तो मल्टीप्लाई करोगे वन, यहाँ पर आ जाएगा टू, नीचे देखते हैं यहाँ भी एलसीएम लेना पड़ेगा, तो यहाँ एलसीएम यहाँ भी कितना आएगा आपका फोर आएगा, कितना आएगा एलसीएम फोर, यहाँ देखें तो ये एडिशन में फोर चला जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा माइनस का थ्री, आ रहा सबको सामने, यहाँ पर एलसीएम कितना आ गया फोर आ जाएगा, तो यहाँ डिवीज करोगे तो यहाँ डिवीज में फोर आ जाएगा, यहाँ पर टू आएगा, यहाँ पर वही रहेगा। सॉल्व करते हैं सी इक्वल टू ऊपर डिजिट कितनी बनेगी वन बाई फोर, नीचे टू तो चल ही रहा है मल्टीप्लाई में, ये हो जाएगा प्लस का सिक्स माइनस का थ्री, तो ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। आ रहा सबको सामने, एडिशन करोगे तो फोर प्लस टू सिक्स और माइनस थ्री माइनस करोगे तो प्लस का थ्री, तो three by three, three by four से थ्री बाई कैंसिल, तो सी की वैल्यू कितनी बनेगी ऊपर वन अपॉन टू, तो वन बाई टू, यानी कि सी की value minus one M equal to minus one by two डालने पर सी कितना मिला वन बाई टू, तो ये वैल्यू मैं लिख रही हूँ। सी पहला वैल्यू कितनी थी, सी की एम की वैल्यू लिखी मैंने, कौन सी एम की value one minus one minus one by two, table draw करनी है, स्टेप फाइव यही थी। और सी की वैल्यू पहली वैल्यू कितनी मिली सी वन डालने पर कितनी मिली जीरो, फिर माइनस का टू, फिर कितनी मिली प्लस की वन बाई टू, दिख रही है आपको ये वाली, पहले ज़ीरो फिर माइनस टू, ये माइनस वन बाई टू, ये मैंने लिखा है लाइन से, ठीक है। आप किसमें पुट करना, y equal to m x plus c asymptote है, टेबल ड्रॉ करिए, table of asymptote, value of m, value of c, value of asymptotes, value डालते हैं तो y equal to m x plus c, यही है आपका ASYMPTOTE का इक्वेशन। Y m की वैल्यू कितनी है अपने पास, पहली वन इंटू एक्स चल ही रहा है और c की वैल्यू कितनी निकली जीरो, सॉल्व करा तो y इक्वल टू क्या मिलेगा आपको x, ये ASYMPTOTES मिल गया, ठीक है। अब next value m equal to, m की वैल्यू है माइनस एक्स तो चल ही रहा था, और c कितना मिला प्लस का वन, यानी y कितना मिलेगा आपको माइनस का x प्लस वन, ये अपना y आ गया ASYMPTOTES। सेकेंड वैल्यू कितनी है y equal to m equal to minus का one by two x multiply में प्लस कितना है वन बाई टू, y को कॉमन निकालेंगे, वन बाई टू कॉमन निकाल लेते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का x प्लस का वन, ये आ गया y। तो आंसर लिखेंगे, आंसर ASYMPTOTES इज, ASYMPTOTES कितने हैं, y इक्वल टू कितना है आपका x, y equal to minus x plus one और y इक्वल टू कितना मिला वन बाई टू माइनस का x प्लस वन, ये क्या है आपका आंसर, ठीक है। तो वर्किंग रूल के हिसाब से करना है, मैं ओरली बता रही हूँ। पहला काम है आपको इक्वेशन में y equal to m x plus c डालना है, डाल के इसको सॉल्व करना है, एक्स क्यू एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को अलग अलग करना है, है ना, एक्स क्यू एक्स स्क्वायर और एक्स के कोफिशिएंट को क्या करना है आपको अलग अलग करना है। एक्स क्यू के कोफिशिएंट से अपने एम की वैल्यू निकलेगी, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को इक्वल टू जीरो रखने पर अपन को सी की वैल्यू निकलेगी। एम की वैल्यू सी में पुट करोगे तो सी की न्यू वैल्यू मिल जाएगी। और एक टेबल ड्रॉ करनी है एम की, सी की और y equal to m x में पुट करना, तो आपको जो निकालना था वो आपको फाइंड हो जाएगा। हिंदी में लिखेंगे अंतरस्पर्शियाँ, ये एक क्वेश्चन दे रही हूँ एज अ प्रैक्टिस के लिए। Find the asymptote of the curve, Hindi में वही दिए गए वक्र का क्या निकालना है आपको, अंतरस्पर्शियाँ ज्ञात करनी है इक्वेशन की। ये वर्किंग रूल से करना है, जैसे मैंने अभी आपको प्रीवियस क्वेश्चन कराया, आंसर मैंने डिफाइन कराया है, एम की वैल्यू वन माइनस वन टू निकलेगी, सी की वैल्यू वन डालोगे तो टू मिलेगी, माइनस वन में टू मिलेगी और टू डालने पर फोर माइनस का फोर। ये वैल्यू इक्वेशन में पुट करोगे तो ASYMPTOTES आपको ये मिलेंगे, y equal to x plus two, y minus two, ये अपनी, ये आपका आंसर है, ठीक है। इसको आप चेक कर लेना और बहुत इंपॉर्टेंट है ASYMPTOTES, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस करना। इसका सेकंड टाइप मैं आपको सेकंड क्लास में पढ़ाती हूँ, तब तक आप फर्स्ट टाइप के क्वेश्चन की अच्छे से प्रैक्टिस करिए। Thank you.